नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव आते ही ग्रामीण क्षेत्रों में सरगर्मियां तेज हो गई हैं। Madhya Pradesh के रीवा जिले में पंचायत चुनाव तीन चरणों में कराया जाना था। पहले चरण का चुनाव पूरा होने के बाद अब शुक्रवार को दूसरे चरण का चुनाव हुआ, लेकिन इस चुनाव के बीच कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों का भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। जनपद पंचायत रायपुर करचुलियान की ग्राम पंचायत पूर्वा के ग्रामीणों ने पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने का फैसला किया है। ग्रामीणों का कहना है कि गांव में सड़क तक नहीं बन पा रही है। सुविधाओं के लिए वह कई बार अधिकारियों को लिखित व मौखिक में कह चुके हैं, लेकिन अब तक सुनवाई नहीं हुई। ऐसी स्थिति में वह अपने मताधिकार का उपयोग क्यों करें। ग्राम पंचायत पूर्वा के लोग पिछले कई सालों से मूलभूत सुविधाओं का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब तक कुछ नहीं हो सका। विकास से कोसों दूर ग्राम पूर्वा के निवासी अब काफी आक्रोश में दिखाई दे रहे हैं। इस गांव के लोग पिछले कई सालों से सड़क के लिए तरस रहे थे। सड़क नहीं होने से उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, इसलिए उन्होंने चुनाव का बहिष्कार करने की ठान ली है। ग्रामीणों ने रोड नहीं तो वोट नहीं का नारा दिया। उनकी माने तो रास्ता न होने से बरसात के दिनों में गांव की हालत बद से बदतर हो जाती है। चारों तरफ कीचड़ ही कीचड़ हो जाता है। बीमारी व अन्य परेशानी होने पर कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि गांव में ना ही एम्बुलेंस आती है और ना ही कोई शासकीय सुविधा है। जैसे तैसे पगडंडी वाले रास्तों से होकर ग्रामीण गांव तक पहुंचते हैं। सड़क नहीं होने से ग्रामीणों के साथ ही बच्चों को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यहां तक कि बरसात के दिनों में बच्चे स्कूल तक नहीं जा पाते, जिससे उनकी पढ़ाई भी बाधित होती है। ग्रामीणों ने इस समस्या को लेकर कई बार प्रशासनिक अधिकारियों से लेकर जनप्रतिनिधियों तक लिखित व मौखिक शिकायत दर्ज कराई, लेकिन कई साल बीत जाने के बाद भी आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई। इसको लेकर ग्रामीणों में काफी आक्रोश है और नाखुश मतदाताओं ने पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने का निर्णय लिया है।
राम अवतार सिंह।
किस तरह की समस्या आपके गांव में है?
हमका समस्या है कि आज पच्चीस साल से यही कोई हम निकल रहे हैं ना, बिल्कुल कीचड़ होता है गंगा। जब तक हमारे हमका गैला न मिली तब तक हम वोट न दें।
ये कब से समस्या है? कई बार शिकायत की है आप लोग?
आज हाँ, कई बगे शिकायत की न, कई बेहुआ की न, कोई सुनाई वाला नहीं है, न केहू नहीं सुनाई वाला।
कोई भी सुनने वाला
हाँ भर कैले ही बस हो गया। और कोनो नहीं नहीं देंगे वोट है।
तो अब परसों वोट होने वाला है, क्या आप लोग वोट देंगे? क्या कारण है वोट में?
है?
क्या कारण है?
कारण है कि जब हम मरी लागे तो मारा तरह गैला माही,
जब तक रोड नहीं
जब तक रोड न बनी तब तक हम न दें।
तो क्या चाहते क्या है आप?
हम चाहते कि गैला बन जाए, वोट ले लें।
क्या नाम है आपका?
हैं?
क्या नाम है आपका?
राम अवतार सिंह। यह नवान कहावत है कोरी। हाँ, वहाँ रहा पुरबा
ये कौन सा गांव है, कौन सी बस्ती है? ये पूर्वा गांव है, यहाँ दो, दो ढाई सौ लोगों थाना कौन सा?
नौवन की बस्ती है, कोरी के है।